असलाम वालेकूम हेलो दोस्तो मैं हूँ आईशा और मेरे चैनल आईशा स्केक डिलाइट में आप सबका स्वागत है इस सिंपल और खुबसूरत डिजाइन को मैं आपके साथ शेयर करूँगी आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं आज मैं बटर स्कॉच फ्लेवर में केक बना रही हूँ और बटर स्कॉच फ्लेवर में इस तरह से हम प्रोलाइन का भी इस्तिमाल करते हैं प्रोलाइन बनाने के लिए कैशूनट और पीनट को इस तरह से थोड़ा करश करके लेंगे प्रोलाइन और कैशूनट को मैंने 40 ग्राम लिया है और यहाँ पर 40 ग्राम चीनी ली है प्रोलाइन बनाने के लिए हमें गैस की आज को हमें दीनी ही रखनी होती है यहाँ पर कड़े में इस तरह से चीनी को फैला लेंगे यहाँ पर चीनी को इस तरह से मेल्ट होने दे चीनी जब तक मेल्ट नहीं होती इसे किसी भी तरह से ना हिलाए जब चीनी इस तरह से गोल्डन होने लगे तो इसे स्पैंचुला की मदद से हिलाए और melt कर ले और जब इस तरह से चीनी अच्छे से melt हो जाए तो इसमें हमने जो crush किये हुए पीनट और कैश्वनट को add करे और इस process को जल्दी जल्दी करना होता है वरना चीनी जल जाती है शुगर जब melt होती है उस time पे आप इस तरह से plate को greasing कर ले प्लेट को मैंने यहाँ पर oil से grease किया है आप यहाँ पे गी से भी कर सकते हैं इस process को गरम गरम ही करना होता है तो आप तो इस process को करने के लिए कुछ बातों का ख्यायल रखे इस तरह से melted चीनी बहुत ही ज्यादा गर होने की वज़ा से हमारे हाथ भी जल सकते है इसलिए मैंने इस तरह से इसे spread किया है और आप देख सकते हैं 5-6 मिनिट में यह बंद कर ready हो चुका है यहाँ पर और भी मैंने फ्रोलाइन बनाई है सिर्फ यहाँ पर मैंने एक twist किया है वहाँ पर मैंने सिर्फ crush किया था और य चैशु को add किया है जिस पर हम चपाती बेलते हैं उसी पर मैंने इस तरह से इसे spread किया है और बेलन की मदद से भी मैंने इसे अच्छी तरह से spread कर लिया है इस तरह से हलका ठंडा होने के बाद इसे मैं sharp type से cut कर रही हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस तरह से इसके अच्छे pieces हो चुके हैं यहाँ पर इस तरह से जिप लोग बैग में मैंने प्रो लाइन को भर कर इस तरह से crush कर लिया है जो हमें केक के लिए इस्तिमाल करना है और बाकी बचा हुआ मैंने इस तरह से airtight डबे में भर कर रख दिया है अब हम इस प्रो लाइन को add करके हमारे cake को बनाएंगे यहां पर मैंने क्रीम में हमेशा की तरह बटर स्कॉच सिरप को एड़ किया है केक को सोक करने के लिए जो पानी इस्तिमाल होगा इसमें भी मैंने बटर स्कॉच सिरप को एड़ किया है फिर्स्ट प्लेयर पर मैंने इस तरह से क्रीम को स्प्रेड कर लिया है इतने भी क्रीम इस्तिमाल की है, उसमें मैंने बटर स्कॉच सिरप को एड़ किया है, क्रीम में सिरप को एड़ करने की वज़ा से आप यहां पर क्रीम का टेक्चर देख सकते हैं, शाइनी हो चुका है, इस तरह से अच्छी तरह शार पेज़ आने के बाद मैंने केक को रोजेस बना लिये है, इस तरह से मैंने रोजेस को बना कर फ्रीज में सेट होने के लिए रख दिया है, मैं हमेशा इस तरह से एक साथ सभी फ्लावर्स को अरेंज करके फ्रीज में सेट करने रख देती हूं, और फिर इसे केक पर प्लेस कर देती हूं, रोजेस को बनाते व से उभर कर आते हैं जिस तरह गुलाब की पंखड़ियां उपर की तरफ से पतली होती हैं उसी तरह से बन जाती हैं यहाँ पर रोज बनाने के लिए पहले इस तरह से बेज दे और इस तरह से आप सी को बनाते हुए एक पैटल को दुसरी पैटल के बीच से ही बनाते जाएं र इस तरह से रैंडमली लगाई हुइं हुवी क्रीम भी हमारी बहुत ही खुपसरद और पैरी लग रही है। इस तरह से मैंने फ्लावर्स पर सिल्वर स्प्रे को डस्ट किया है और उसी बच्ची भी ब्लू क्रीम में मैंने प्ले ग्रीन ब्लैन करिंद कर ना सकत्यक्त I यहाँ पर मैंने फिर से एक पर सिल्वर स्प्रे को पूरे केक पर डस्ट किया है और यहाँ पर कुछ शुगर बॉल्स को एड़ किया है जलत ही मिलेंगे एक और नहीं डिजाइन के साथ थैंक्स फॉर वॉचिंग अल्ला हफिज